दोस्तो आप लोग दारू मेकिंग प्रोसेस बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं लेकिन दोस्तो हमने तरह तरह की दारू, वाइंस, यहां तक की विस्की की वेडियो बना कर आपको दी है लेकिन दोस्तो आज के इस वेडियो में हम आपको बताएंगे कि इंडियान्स लोग देसी तरीके से कैसे देसी दारू बनाते हैं यह दारू इंडिया की हर गली महले में जानी जाती है, यहां तक की थोड़े कम पैसे में भी मिल जाती है लेकिन इसको बनाने की प्रोसेस कताई भी सरल नहीं होती है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे इंडियन देशी दारू बनाई जाती है तो बिना किसी देरी के चलिए सुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार वीडियो को देशी दारू मेकिंग प्रोसेस दोस्तों देशी दारू को बनाने के लिए सबसे पहले जैगरी यानि की गुड को डाला जाता है गुड को ऐसे ही नहीं डाला जाता उसे घोल कर पानी के अंदर कुछ इस प्रकार से डाल कर मिलाते हैं इसके बाद अब उसके अंदर इस्ट को एड किया जाता है और इस्ट को अच्छे से मिलाते हैं इस्ट के बाद इसके अंदर महुआ फ्लोवर को डाला जाता है जो कि सूखे वे होते हैं लेकिन दोस्तों अगर आपको पांच लिटर देशी दारू बनाने हैं तो आपको 5 लिटर ही महुआ की जरूत पड़ेगी दोस्तों आपकी जानकारी के लिए हम आपको बता दें कि यह है पूरी तरह से इलीगल वर्क है अगर आपको पुलिस ने ऐसा करते हुए देख लिया या पकड़ लिया तो आपको जेल भी हो सकती है तो जरा साबधान रहिएगा और बस केवल आप इस वीडियो को देख कर ही मज़ा लीजिएगा दोस्तों अभी जो पेश्ट बनाया गया था उसे एक या दो दिन के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं और इसके बाद सुरू होता है दारू बनाने का असली खेल जिसके लिए दारू बनाने के लिए मेन इंग्रेडियन्ट जो पहले बनाय गए थे उसको लिया जाता है उसके उपर एक छोटा सा सिस्टम लगाया जाता है जिससे कि उसकी उपरी इस्टीम यानि की भाब को एकत्रित किया जा सके यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये प्रोसेस किया जा रहा है जिसके लिए या तो एक पाइप लगाया जाता है जिससे देशी दारू को एक अलग बरतन में एकत्रित कर लिया जाता है और यहाँ आप देख सकते हैं कि देशी दारू को ठंडा करने के लिए इसे पानी के अंदर रखा गया है जिससे कि साथी साथ ये जो भाब होती है ये ठंडी होकर दारू में तबदील हो जाए दोस्तो दारू बनाने का यहाँ खेल यहीं पर खत्म नहीं होता है अब अगर किसी को बड़े लेवल पर दारू बनानी हो और काफी अच्छा फलेवर देना हो और महंगी दारू बनानी हो तो उसके लिए हम रुख करते हैं इन जंगलों की तरफ जहां एक तरफ बड़े से टैंक में पानी को डाल कर उसके अंदर फलों को डाला जाता है और भी अच्छा स्वाद देने के लिए इसमें तरह तरह की चीज़ें डाली जाती हैं जैसे इलाइची महुआ, गोड, इस्ट और संत्रे अंगूर यहां तक की इसके अंदर अननास को भी डाला जाता है जितना हमें पता चल पाया उत्रही हम आपको बता रहे हैं इसके साथी कुछ और भी चीज़ें डाली जाती हैं जो हर कोई बताना नहीं चाता है लेकिन देशी दारू बनाने के प्रमुख इंग्रेडियंट यहीं हैं दोस्तो इतना होने के बाद इस ढकन को बंद करके दो या तीन दिन के लिए ऐसे ही छोड़ दिया जाता है जिससे कि इसके अंदर प्रमुख प्रकार की गतिविदिया हो सकें और यह जो मिस्रन बनाये गया है यह पूरी तरह से सड़ जाए दोस्तों इस स्पेशल दारू को बनाने के लिए भी वही प्रोसेस अपनाया जाता है जो अभी आपने थोड़ी दिर पहले देखा था अब अगले दिन इस सारे माल को बाहर निकाल कर एक बड़े से भगोने में कुछ इस प्रकार से रख कर उसके नीचे से आग लगाई जाती है और दूसरे बरतन में रखने के लिए एक अलग से बड़ा सा भगोना लगाया जाता है और उसको पानी के अंदर यों रख दिया जाता है जिसे की जितनी भी भाप बने वो दूसरे बरतन में एकत्रित होती रहे यही होती है असली दारू बनाने की मेकिंग प्रोसेस जो कि नॉर्मल देशी दारू की अपेक्षा थोड़ी महंगी होती है तो दोस्तो ये था नॉर्मल देशी दारू बनाने का प्रोसेस और स्पेशल देशी दारू बनाने का प्रोसेस दोस्तो अगर आपको kingfisher, royal stack, imperial blue या फिर red wine की making process देखनी है तो उन सभी वीडियो के link हमने description में दिये हैं आप जाकर definitely check कर सकते हैं दोस्तो अब आपको थोड़ी सी जलग दिखाते हैं कि यही काम फैक्टरियों में कैसे किया जाता है दोस्तो इस दारू को बनाने के लिए यहां बड़े-बड़े containers को लिया जाता है जिनकी capacity 2000 लेटर से भी कहीं जादा होती है उसके बाद इसके अंदर वही ingredient डाले जाते हैं जोकि अभी हमने पहले डाले थे जैसे yeast और यहां पर अलग-अलग दारू बनाने के लिए अलग-अलग ingredient होते हैं हमने अपने वीडियो के लिंक नीचे description में दिये हैं आप definitely check कर सकते हैं और देख सकते हैं इन सभी wine, दारू, kingfisher और beers को कैसे बनाय जाता है दोस्तो अगर आपको यहाँ वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक like जरूर से कर दें और अगर आप ऐसे ही और वीडियो देखना जाते हैं तो हमें नीचे छोटा सा comment कर दीजिए हम आपके लिए इस वीडियो का part 2 विल ले कर आएंगे और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को आल पर जरूर से सेट कर ले तो दोस्तो मिलते हैं एक और नियो वीडियो में तब तक के लिए बाई जैहंद वंदेमा तरम खयाल रखें अपना और अपने परिवार का